हेलो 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 एव्रीवन वेलकम तो आवर चैनल लेट्स प्राक्टिस तोगेदर आज जो प्राप्लम अदर दे है वह है मैक्सिमम विनिंग स्कोर क्वेस्टिन क्या बोल रहा है कि आपको एक ऑनलाइन गेम दिया गया है जिसमें end blocks जो है वह hierarchical manner पे arrange किया गया है मैं आपको simply question के तरफ समझा जेता हूँ आप एक बार पढ़ लीजेगा statement और उसके बाद देखीगा कि क्या आप statement पढ़कर समझ सकरें कि आप लोगों को question कैसे बनाना है तो question जो है यह blocks और कुछ नहीं बलकि आपको एक tree दिया हुआ है और आपको collect करना है maximum points और यह maximum points कैसे मिलेगा आपको product करके और आपको maximum score जो है वही return करना है इसका मतलब क्या हुआ जैसे कि आपको एक tree दिया गया है आप सिर्फ एक path को choose कर सकते हो आप 4 के साथ 2 के साथ 2 के साथ 2 के साथ 1 के साथ जा सकते हो या 483 जा सकते हो या 484 जा सकते हो तो यहाँ पर हमने देखा कि हमारे पास total 4 ways है जाने के लिए correct अब आपको decide करना है कि इन 8484 128 आगया तो यही है आपका आज का question यह जो पूरा statement दिया हुआ है कि हम लोग एक game खेल रहा है जिसमें आपका blocks है वो एक arrange किया गया है hierarchical manner में and everything आपको जो point है वो करना है product और आपको एक maximum जो value है वो return करना है तो मैंने आपको sort way में समझा दिया कि यह क्या है कि एक आपको tree दिया हुआ है और आपको final maximum product बताना है कि किस path में maximum product होगा अब इसका approach क्या होता है हमको पता है कि अगर binary tree है तो हम लोग कैसे उसको traverse कर सकते है हमारे पास traverse करने का in order है pre order है post order है और हम लोग maximum जो है binary tree के question को recurs recursive manner में बनाते हैं ताकि हम लोगों को बहुत ही कम line में हमारा task जो है वो complete हो जाए अब हम लोग क्या करेंगे आपको सबसे पहले सोचना है कि हम लोग top to bottom approach करें या bottom to top क्योंकि अगर हम लोग 4 से सुरू करते हैं तो हम लोग किस path में जाएंगे यह decide करने के लिए हमारे पास maximum है हमारे पास आया 2 तो हम लोग 2 के साथ आगे बढ़ जाएंगे फिर यहाँ पर तो इस level में कुछ नहीं है तो 2 into 2 4 तो यह हमारा left वाला part खतम हुआ same हम लोग right वाले part में करेंगे 3 और 4 में कौन maximum है हमारे पास 4 maximum है और 8 तो 8 है तो 8 into 4 32 and 2 into 2 4 अब हम लोग चेक करेंगे second level पे कि 4 और 32 में कौन सा maximum है जैसे हम लोगों को मिला 32 हम लोग इस level को छोड़ देंगे और अब हमारा part क्या हो गया 4 8 & 4 समझ में आया तो हम लोग क्या कर रहे है bottom से अपका approach कर रहे हम लोग हर एक level पे चेक करेंगे कि maximum कौन है और उसी maximum को हम लोग return करके आगे बढ़ेंगे आयोग आपको समझ में आया होगा तो हम लोग कैसे बनाएंगे recursive call से बनाएंगे आपको क्या पता है कि हम लोग क्या निकालने वाले है maximum निकालने वाले है maximum किसका left का as well as right का तो suppose हम लोग last में आ चुके हम लोग एकदम back में आ चुके हम लोग इसी function को call करेंगे find max score को correct और हम लोग कहां जाएंगे इसके left के लिए check करेंगे as well as right के लिए check करेंगे तो हम लोग यहाँ पर right के लिए भी इसी को call कर देते हैं root के right के लिए अब अगर हम लोग बना रहे है recursive function तो आपको पता है कि सबसे पहले हम लोगों को क्या देखना चाहिए इसको हम लोग last में करेंगे return ठीक है अब हम लोगों को पता है कि यह बार बार तो चलते रहेगा हम लोगों को एक base condition चाहिए recursive call में यह start कहां से होगा यह start होगा 4 से क नहीं है तो हम लोग करेंगे return 0 यह होगी हमारा base condition अब आप सोचिए हम लोग product कर रहे है तो starting का से करेंगे main root से करेंगे तो हमारा जो return होगा वो पहले root के data के साथ होगा और उसके बाद हम लोग multiply करेंगे अपना maximum left के लिए as well as right के लिए तो अब हमारा क्या होगा देखिए answer हो जागा 4 multiply by फिर से recursive call left में चले गए and as well as right में चले गए correct तो यह 2 और 8 जो है आप दोनों return करेगा अब जब 2 के पास गए तो फिर से क्या होगा root का data multiply होगा so 2 multiply by again left as well as right का call हो गया left और right का call हुआ तो हम लोग क्या देखेंगे फिर 2 के लिए call हो जाएगा 2 के लिए call हो गया null right के लिए भी call हो गया null तो हम लोगों को null null का multiplication नहीं चाहिए हम लोगों को null null को किसी तरह रोकना पड़ेगा तो null null को कैसे रोकेंगे हम लोग यहाँ पर हम लोग ए case लगा देंगे कि अगर हमारा leaf node में पहुँच गया leaf node मतलब जिसका left और right दोनों का द तो भी अगर equals to equals to null है तो हम लोग क्या समझेंगे कि हम लोग leaf node में पहुच चुके हैं और हम लोग return कर देंगे root के data को I hope आपको समझ में आया होगा तो अब जब 2 के पास पहुचे ना तो यह next नहीं जाएगा क्योंकि 2 का left और 2 का right दोनों null है तो यह भेज देगा 2 को और इधर भेज देगा 1 को अब हम लोग यहाँ पर चेक कर रहे है 2 और 1 में max कौन सा है तो max हमें निकला 2 और आगे से हम लो जो बाकी structure दिये गया है यह क्या है node के structure है यहाँ पर एक चीज ध्यान देने वाले बात है कि जो data है उसका type है int ठीक है मैं आता हूं इसके call में मैं आपको dry run करके दिखाऊंगा लेकिन यहाँ पर जो एक बात notice करने की है कि यह data जो है int type का तो अगर हम लोग यहाँ पर return root का convert कर सकते हैं समझ गए यहाँ पर भी same हम लोग root के data को multiply करके कर रहा है तो इसको भी हम लोग convert कर देंगे long-long मैं आयोजोब आपको यह समझ में आया होगा कि हमने यहा पर long-long क्यों किया type casting क्यों किया क्यों क्यों कि यहाँ पर जो दिया है data वो int कर दिया हुए तो अब हम लो return 4 क्योंकि यह root का data क्या है 4 है तो यहाँ पर आजाएगा 4 multiply by अब हम लोग क्या कर रहे है maximum find करेंगे किस के लिए root के left के लिए as well as root के right के लिए तो root के left के लिए फिर से call होगा यहाँ पर यहाँ पर left, right अगर मैं लिखूँ तो यह left और right के लिए fit से call होगा ठीक है तो हम लोग left में चलते हैं तो यह recursive function fit से आगया इस बार left के case में क्या आया left यहाँ पर अभी हमारा root क्या है हमारा 2 है क्योंकि left के साथ भेज़े है तो यहाँ पर again left भी null नहीं है यह right भी null नहीं है तो अब जो उसके अंदर यह left वाला पाट में लिख रहा हूँ यहाँ पर हो जाएगा 2 multiply by again maximum of what maximum of इसका left और right इसका left और right क्या है 2 और 1 है तो हम लोग यहाँ पर लिख सकते है 2,1 क्योंकि जब 2 के लिए यह call होगा तो हम लोग देख सकते कि 2 का left भी null है 2 का right भी null है तो वो return कर देगा data को इसलिए मैंने direct data लिख दिया अब जब data लिख दिया तो यह क्या हैगा equals to maximum of 2,1 it will return 2 तो यहाँ पर हो जाएगा 2 into 2 और यह 2 into 2 equals to 4 यह return कहाँ पर हो जाएगा यह पूरा का पूरा return हो जाएगा left part में यह हम लोग left part के लिए लिख रहते तो मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ left equals to बतलब अब जो है यह left का value यह left ने रहा बलकी रहा 4 अब हम लोग को चाही right same case हम लोग right में करेंगे तो यहाँ पर क्या आजाएगा return यह right के लिए अगर हम लोग लिखे तो right के लिए हो जाएगा return 8 into again maximum among what 8 का child क्या है 3 and 4 और 3 और 4 के left और right दोनों नल है इसलिए हम लोग return data करेंगे तो यहाँ पर आजाएगा 3,4 which is what maximum हो जाएगा 4 so 8 into 4 यह return किया 8 into 4 which is equals to 32 तो यह 32 कहाँ पर आएगा right में आएगा मतलब इसके लिए जो recursive call वा था उसके लिए आजाएगा 32 अब हम लोग maximum देख रहे है 4 और 32 में क्या है 32 है तो यह क्या return करेगा 4 multiply by 32 which is what 128 और यह देखिए यही हमारा answer है 128 I hope अब आपको समझ में आया होगा तो जब भी हम लोग को down से अब के लिए जाना है approach हम लोग लगाएंगे recursion function और हम लोग जब recursion function लगाते हैं तो आपको याद रखना है कि base condition को ना भूले तो चलिए compile and run करके देखते हैं अगर कुछ हमने miss किया है तो और यहाँ पर yes आपको output मिल रहा है 128 जूड़ सकते है Instagram का link जो है हमारे description में है और मैं बार बार कहता हूँ कि आप एक बर खुद से कोसिस कीज़े question मनाने की और उसके बाद solution देखिए आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा और आपके लिए beneficial होगा तो चलिए कल फिर मिलते है नए question के साथ तब तक के लिए goodbye stay bliss stay safe and keep coding